Good morning. Changing to presidential system is the best way of ensuring a democracy that work. Shashi Tharoor का एक आर्टिकल पब्लिश हुआ कुछ दिन पहले इंडियन एक्सप्रेस में, केस फॉर presidential system. उन्होंने presidential system के पक्ष में अपनी राय रखी और उन्होंने कहा कि इंडिया को presidential system अपना लेना चाहिए। इसके पक्ष में उन्होंने कई तर्क दिए। उन्होंने सबसे पहले बात करी जो अभी रिसेंट घटना हुए कर्नाटक, मध्य प्रदेश और राजस्थान में हॉर्स ट्रेडिंग को लेकर के कैसे पहले कोई पार्टी सत्ता में आती है, फिर सत्ता बदल जाती है। एंटी डिफेक्शन लॉ को लेकर के उन्होंने बात उठाई और स्पीकर का जो रोल रहा, फिर राज्यपाल का जो भूमिका रही, इसको लेकर काफ़ी विवाद रहा, काफ़ी क्रिटिसिज्म हुआ और पार्लियामेंट्री सिस्टम को लेकर के उन्होंने कई सवाल उठाए हैं। उनका मानना है कि पार्लियामेंट्री सिस्टम में सरकार का ध्यान केवल सरकार बचाने पर होता है, न कि गवर्नेंस पर, यानी कि गवर्नमेंट का फोकस हमेशा स्टेबल गवर्नमेंट की तरफ होता है ताकि सरकार बचा रहे और सरकार की जो गवर्नेंस है उस पर फोकस नहीं रह पाता। तो ये जो प्रक्रिया है नियमों का, कानूनों का, जन लोक कल्याणकारी राज्यों का, वो सब धरा का धरा रह जाता है और गवर्नमेंट केवल और केवल फोकस करती है कैसे न कैसे करके अपना स्थान, अपना कुर्सी और अपना जो सरकार है वह बचाया जाए। तो पार्लियामेंट्री सिस्टम का सबसे बड़ा वीकनेस यही रहा। उसके बाद उन्होंने कहा कि सबसे बड़ी बात यह है कि पार्टी सिस्टम में अगर मान लिया जाए किसी व्यक्ति को, कि नरेंद्र मोदी को अगर प्रधानमंत्री के रूप में देखना है, ममता बनर्जी को, ये उनका एग्जाम्पल है, और जगन रेड्डी को अगर चीफ मिनिस्टर के रूप में देखना चाहते हैं या किसी एक व्यक्ति को प्रधानमंत्री देखना चाहते हैं या किसी को मुख्यमंत्री, तो वो डायरेक्ट उस व्यक्ति को चुन लेगा, ना कि एमएलए और एमपी को उसको चुनना पड़ेगा। कई बार ऐसे भी कही जाती है कि ठीक है, यह व्यक्ति तो ठीक है, ये पीएम या सीएम तो ठीक है, बाकी अन्य लोग जो हैं या अन्य पार्टी है वो मुझे पसंद नहीं, तो क्यों मजबूरी में दूसरे को चुना जाए। ये उनका मानना है, ये उनका कहना है। वो डायरेक्टली उनको पसंद करे, डायरेक्टली चुने और उनके हाथ में फिर पावर आएगी और अपने मनपसंद नेता को चुनेंगे और वह अपने हिसाब से कैबिनेट का विस्तार करेंगे। पार्लियामेंट्री सिस्टम में क्या होता है कि जो मेंबर पार्लियामेंट का सदस्य हो वही केवल मिनिस्टर बन सकता है। हालाँकि जो सदस्य मेंबर ऑफ पार्लियामेंट नहीं है वो भी एमपी बन सकता है, लेकिन इसके लिए प्रोविज़न है कि उसे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट छः महीने के अंदर बनना होगा। जैसे कि एस जयशंकर को विदेश मंत्री बनाया गया और इससे पहले भी प्रधानमंत्री हमारे रह चुके हैं सेकेंड हाउस से, राज्यसभा से।
राज्यसभा से रह चुके हैं तो सिक्स मंथ के भीतर उसको राज्यसभा में उसको बनना पड़ेगा। अब देखिए क्राइसिस हो गया था महाराष्ट्र में कि उद्धव ठाकरे ने सीएम की पोस्ट की शपथ ले ली, अब उन्हें बनना था छः महीने के अंदर। अब उसमें भी पैंडेमिक के कारण चुनाव रुके हुए थे तो एक ऑप्शन आता था कि गवर्नर मनोनीत करे, यानी कि एक बटा वन बाई सिक्स जो सदस्य होते हैं लेजिस्लेटिव असेंबली में, जिस राज्य में लेजिस्लेटिव असेंबली होगा, वन बाई सिक्स मेंबर को अपॉइंट कर सकते हैं। उसमें भी कुछ सर्टेन फ़ील्ड है, उसको लेकर के फिर वो सीट भी तो खाली होना चाहिए, सीट खाली है कि नहीं है। और सीट खाली भी हुआ है तो कोई रिजाइन दिया है या कोई मर गया है तो छः महीने से कम बचे हुए हैं तो फिर इलेक्शन होगा, फिर इसमें ये करना नहीं है, बाद में ही मनोनीत किया जाएगा। तो बहुत सारी बातें हैं। तो इसको लेकर के उन्होंने कहा कि इसमें पूरा प्रधानमंत्री के हाथ में या प्रेसिडेंट के हाथ में पावर होगा, जो अपने मनपसंद व्यक्ति है, जो बेस्ट टैलेंटेड है, उनको वो एक्वायर कर सकते हैं। इनके बहुत सारे क्रिटिसिज्म भी होंगे, ये उनका अपना विचार है Shashi Tharoor का। उन्होंने कहा कि अगली बात क्या खामियाँ हैं कि कोई भी सदस्य पार्टी ए से चुनाव जीत करके आता है और फिर कुछ समय बाद पार्टी बी में चला जाता है, तो सरकार गिरने की हमेशा एक आशंका बनी रहती है। अगर मेजोरिटी और दोनों के बीच में अगर गैप बहुत कम हो, पचहत्तर हो और साठ हो या पैंसठ हो, ये दस मेंबर का अंतर है या पंद्रह का है, तो फिर दस इसने रिजाइन कर दिया, छोड़ दिए, तो फिर पार्टी गिरने का हमेशा से यही होता रहता है कि अपने विधायकों को किसी कोई होटल में लेकर के मार्च कराए या सीएम दिल्ली मार्च करे, फ्लोर टेस्ट की बात आए, तो हमेशा एक शंका बना रहती है, गवर्नेंस ठप हो जाता है, किसी भी तरह का कोई कार्य नहीं हो पाता। ऊपर से गवर्नर की भूमिका, थोड़ा भी दिक्कत हुआ तुरंत रिपोर्ट करो भाई कि यहाँ पे कुछ भी ठीक नहीं है, अब राष्ट्रपति शासन भी लगाया जा सकता है। तो यहाँ पे कम से कम ये तो टेन्योर फ्री होगा ना कि यहाँ पे ठीक है अब सरकार ये गिरेगी नहीं, हमारे हाथ में पावर है, जो भी गवर्नेंस का काम है या कोई भी ऐसा फैसला ले लिया जाए जो किसी मिनिस्टर को या किसी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को या मंत्री को सही नहीं लग रहा है या उसके क्षेत्र के खिलाफ है या किसी का भावना के खिलाफ जाएगा, तो फिर उसको लेने में भी वो कतराते हैं। अन्य लोगों को भी देखना है। तो ये अगला उन्होंने बताया कि ये जो हॉर्स ट्रेडिंग हो रहा है, जो एम एल ओ की खरीद फरोख्त हो रही है, जो करप्शन हो रहा है, उससे छुटकारा मिलेगा। अगला उन्होंने कहा कि सबसे बड़ी बात कि हम लोग पार्लियामेंट्री सिस्टम में लोकतंत्र है। लोकतंत्र का मतलब है where major decision are taken by ruler, वो उस रूलर के द्वारा जो पीपल के द्वारा चुने जाते हैं। ब्लैक ठीक है। और सबसे बड़ा बात कि यहाँ पे डिबेट की बात होती है। लोकतंत्र में क्या होता है, कोई भी चीज़ के लिए डिबेट होता है, चर्चा होती है। रूल ऑफ लॉ की बात की जाती है कि रूल ऑफ लॉ है, कोई भी कानून बनेगा। लेकिन यहाँ पे कोई भी बिल आता है, क्या ऐसे होता है, कोई बिल आता है, बिल पर डिबेट होती है, बहुत सारे स्टैंडिंग कमेटी है, चर्चाएँ होती है, इसकी खामियाँ होती है, फिर जाकर वो बिल पास होता है। लेकिन अभी क्या है कि सरकार के पास जिसकी मेजोरिटी है उनका मानना है कि बिल पर तो चर्चा होता ही नहीं है और बिल जैसे ही कुछ ही फ्यू मिनट के चर्चा के बाद, कुछ समय के बाद पास हो जाता है। हालाँकि ऐसा नहीं है, उनका ये मानना है।
तो पास हो जाता है। और ये बिल को कौन बनाता है? ब्यूरोक्रेट्स बनाते हैं, यानी कि जो बिल ब्यूरोक्रेट्स के द्वारा बनाए जाते हैं कुछ ही समय के बाद वो पास हो जाता है। इसमें लोगों की राय आई नहीं, पब्लिक डिबेट आया नहीं, और जन भागीदारी जो कही जाती है वो होता नहीं है। और विपक्ष को भी पता है कि क्या झूठ मूठ कर टेंशन लेना, ये तो पास होने वाला है ही, कुछ तो कर सकते हैं नहीं। तो ये अकाउंटेबिलिटी जो होता है वो तय नहीं हो पाता। उन्होंने बहुत सारी बातें कही कि accountability of the government to the people through their elected representative is weakened. अब उनके जो इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव है उस कुछ उसको कुछ मत रखना है, अपनी बात करनी है, तो वो सब नहीं होता है। बस एक बार पार्टी कह दिया कि इसको पास करवाना है, चलो भाई पास होगा। तो जो बिल हो रहा है वो किसके द्वारा पास हो रहा है? ब्यूरोक्रेट्स के द्वारा, यानी कि हम लोग प्रशासन हो रहा है ब्यूरोक्रेट्स का, बस उनके बने बनाए बिल पर बहुत सारे बिल तो ऐसे ही पास हो रहे हैं। अगला उनका मानना है एक व्हिप होता है, व्हिप जारी कर दिया जाता है कि हम लोग इस बिल को या इस चीज़ को सपोर्ट करेंगे। मान लिया जो जो भी मेंबर हैं चुन कर आए उनकी स्थानीय कुछ समस्या होगी, लेकिन उस पर वो मांग नहीं उठा सकते हैं। क्यों? क्योंकि वो किसी पार्टी से बिलोंग करते हैं और पार्टी ने ये कह दिया कि हमें इस मुद्दे पर सपोर्ट करना है या इस मुद्दे के खिलाफ जाना है, तो सबको जाना है। अब उनका पर्सनल ओपिनियन कोई काम नहीं करता है, जो सेंट्रल ओपिनियन है वही काम करता है। लेकिन हम लोग जानते क्या है कि लोकतंत्र है, वहाँ पे जनता की आवाज़ पहुँचती है उनके रिप्रेजेंटेटिव के द्वारा, लेकिन उनके रिप्रेजेंटेटिव तो कुछ बोलते ही नहीं है। नेक्स्ट उनका मानना है कि जब पार्टी को पता है कि यह बिल पास होने वाला है, सरकार के पास मेजोरिटी है, जो अपोजिशन है, अब उनका काम क्या है? सिर्फ ब्रो हा हा करना, हल्ला मचाना, शोरगुल मचाना। अब कुछ तो कर सकते ही नहीं है, तो ये केवल तो उनके लिए सदन एक स्टेज बन जाता है, एक मंच बन जाता है विरोध का, गतिरोध का। कई बार राज्यसभा में होता है, कई बार सवाल उठती है कि राज्यसभा क्या गतिरोध का एक मंच बन चुका है। अब उसको पता है कि लोकसभा में इसके बहुमत है, राज्यसभा में नहीं है, तो ठीक है हल्ला मचाओ हो हम, कभी मिर्ची स्प्रे फेंकना, कभी चप्पल फेंकना, कभी ताली पीटना, कभी स्पीकर के सामने आकर के कागज़ फाड़ना, बाइकआउट करना। तो उसको पता है कि सरकार के पास बहुमत है, ये पास करा लेगी, अब कोई चर्चा होने वाला है नहीं, तो इससे अच्छा है कि भाई अब हम कुछ कूद फान करें, अब विपक्ष के नाते कुछ ना कुछ तो करना है, तो गतिरोध ही मचाया जाए। ये भी उनका मानना है कि मैनी अपोजिशन मेंबर यही कहते हैं कि अपना स्ट्रेंथ कैसे दिखाएं भाई, अपनी फीलिंग कैसे दिखाएं, उनके भी जनता भी तो पूछेगी कि आपने क्या किया इस बिल पर, तो देखो हम कूद फान मचा रहे हैं, स्पीकर के सामने आकर हंगामा कर रहे हैं, तो ये दिखाना है उनको। तो ये भी उनका मानना है कि ऐसा फिर नहीं हो पाएगा। और फ्री होकर के स्किल वाले लोग आएँगे और वो फिर बिल बनाएँगे, तो ये उनका मानना था। फिर एक होता है कि ऑब्जेक्शन कि इस तरह की चीज़ जब होंगी तो डिक्टेटरशिप आ जाएगा, एक ही व्यक्ति के हाथ में बहुत सारे पावर आ जाएँगी। तो उनका कहना ऐसा नहीं है, कोई भी सरकार हो पावर तो एक ही आदमी के हाथ में होता है। इससे पहले देख लीजिए यूपीए गवर्नमेंट हो, बहुत सारे कमेंट कहा जाता है कि कोई एक पीएम है, एक व्यक्ति उसको रूल कर रहा है। एक घटना हुई थी कि पीएम कुछ करके आते थे, घटना आपको पता है, हम डिटेल में इस पर बात नहीं करेंगे। और मेंबर जो होते हैं उस पार्टी के मेंबर होते हैं, उपाध्यक्ष होते हैं, युवा लीडर, चलिए नाम ले लेते हैं, राहुल गांधी, उसको फाड़ देते हैं पब्लिक में आकर के, आप देखिएगा उस कागज़ को, यानी कि एक पार्टी का सदस्य उसको फाड़ देता है, यानी कि वो सिर्फ जानता है कि क्या पास होगा क्या पास नहीं होगा। और प्रधानमंत्री व्यवस्था कई बार कमेंट में कह दिया जाता है संसदीय व्यवस्था को, कैबिनेट सिस्टम पार्लियामेंट्री सिस्टम जो है प्राइम मिनिस्टर सिस्टम में चेंज हो जाता है। अगर प्रधानमंत्री का व्यक्तित्व कभी पावरफुल हो, जैसे इंदिरा गांधी, बस इंदिरा कांग्रेस उस वक्त कहा जाता था, तो पावरफुल अगर व्यक्तित्व हो तो फिर उनके नाम अभी भी वोट देख लीजिए किस तरह से इलेक्शन हुए हैं। अभी किसी को इलेक्शन करना हो किसी राज्य में, यूपी में हो या बिहार में, तो वो नहीं कहता है कि हम बीजेपी को वोट देंगे या कांग्रेस को देंगे या फलाना पार्टी को देंगे। हाँ हाँ योगी को दे रहे हैं या नीतीश कुमार को दे रहे हैं या जगमोहन रेड्डी को दे रहे हैं। या लोकसभा इसका जीता ज़्यादा जागता उदाहरण है। किसी को वोट करना था, उनको ये ज़रूरी नहीं समझे उन्होंने कि हमारे प्रतिनिधि कौन है, कितने दिनों से हमारे एरिया में रह रहे हैं, क्या कभी उसने हमारे दरवाजे तक आया है, क्या कभी हमारे योजना को लागू किया है, कौन है, किस कास्ट का है, कहाँ का, ये पहले कास्ट फैक्टर भी होता था, कुछ नहीं, कौन से कास्ट का है, कौन सा बोली बोलता है, कहाँ का रहने वाला है, बस उनको ध्यान था कि सेंटर में कौन इसको लीड कर रहा है और इस ये सच्चाई है, और उसी को वोट दिया कि हाँ भाई किसको वोट देना है, तो हम मोदी को वोट देंगे, बस इतना ही फैक्टर था और कैंडिडेट को लोग वोट दे रहे थे। इससे कोई मतलब नहीं कि नीचे कौन लड़ रहा है, जिसको टिकट दिया वो टिकट जीत जाता था। तो यहाँ पे इलेक्शन केवल फेस वैल्यू पर होती है अब नाम, तो ये भी उनका कहना है कि अब हमको तो अडॉप्ट कर ही लेना चाहिए presidential system, जैसे कि अमेरिका में था। तो ये था राय Shashi Tharoor जी का। आप अपना राय बता सकते हैं कमेंट में। Thank you very much for listening.